JKP Constable Recruitment 2024 की बात करेंगे। आप सभी के लिए ऑल जम्मू कश्मीर बेस्ड एक free full length mock test में लेकर आया था, जिसके बारे में कल की वीडियो में डिस्कशन करा था। इसका फाइनली एक दिन कंप्लीट हो चुका है, तो उसका रिजल्ट आपसे शेयर करने वाला हूँ। कट ऑफ क्या है, टॉपर के कितने मार्क्स थे, सेक्शनल कट ऑफ कितना था। अभी लगभग 400 के करीब बच्चों ने पेपर अटैम्प्ट करा है। आपने अभी तक नहीं अटैम्प्ट करा है, आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा एप्लीकेशन का। आपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, फिर वहाँ पर आपको JKP Constable Course देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपने उस कोर्स को ओपन करना है, वहाँ पे आपको फ्री का फुल लेंथ टेस्ट मिलेगा, आप जाके अटैम्प्ट कीजिए। अभी से आपको ये भी समझ आएगा जम्मू कश्मीर का Competition लेवल क्या रहने वाला है, आप कहाँ पर स्टैंड करते हो, कितनी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी preparation जो है कंटिन्यू कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले एवरेज स्कोर देखो, हंड्रेड मार्क्स का पेपर था, दो घंटे का टाइम था, वन बाय फोर की नेगेटिव मार्किंग थी, चार क्वेश्चन गलत तो एक नंबर आपको कट जा रहा था। इस तरह का पेपर सेट करा गया था। जीके जिसमें जम्मू कश्मीर और ऑल इंडिया लेवल का जनरल अवेयरनेस था, फिफ्टी मार्क्स का था। बाकी सभी सेक्शन, चाहे रीजनिंग है, चाहे कंप्यूटर है, चाहे मैथमेटिक्स है, चाहे आपका साइंस वाला सेक्शन है, चाहे इंग्लिश वाला सेक्शन, सभी टेन टेन मार्क्स के थे। तो फिफ्टी मार्क्स इन सभी सेक्शन के, फिफ्टी मार्क्स जीके के थे। एवरेज टाइम फिफ्टी के आसपास जो है वो लिया गया है। अभी फिलहाल ज़्यादा बच्चों ने अटैम्प्ट के लिए, स्क्रीनशॉट काफ़ी पुराना हो चुका है अभी। फिलहाल जो टॉपर थे वो ऋषभ शर्मा थे, उनका स्कोर हंड्रेड में से seventy three point two five आ रहा है। अभी बच्चे तैयारी करना स्टार्ट करें, टॉपर का आप स्कोर देखो। पेपर का जो लेवल है वो ईजी से मॉडरेट था, कुछ क्वेश्चन बिल्कुल ईजी लेवल के थे, कुछ मॉडरेट लेवल के थे, डिफिकल्ट लेवल का भी सेट नहीं करा गया, ठीक है। तो seventy three point two five marks आए हैं एवरेज टॉपर के जो आए हैं, फिर सिक्सटी नाइन आए हैं, फिर सिक्सटी एट पॉइंट फाइव, इस तरह से टॉपर के स्कोर हैं। जो टॉप रैंकिंग है वो आपको स्कोर देखने को मिल रहे हैं। देखो यहाँ पर मैंने एनालिसिस करा, जब जो ऋषभ शर्मा की बात करेंगे, जब इनका मैं सेक्शन कट ऑफ एनालिसिस कर रहा था, तो वहाँ पर देखो कि मैथ के सिर्फ दो ही मार्क्स बन रहे हैं। मैथ के टेन में से सिर्फ दो ही मार्क्स हैं, मतलब मैथ वीक है, बट फिर भी टॉप रैंकिंग नंबर रैंकिंग जो फर्स्ट आपको देखने को मिल, उसका रीज़न क्या है, जनरल अवेयरनेस का पोर्शन स्ट्रॉन्ग था, फिफ्टी में से thirty nine point two five marks लिए। क्यों? उसके बाद मतलब नेगेटिव मार्किंग के बाद भी रीजनिंग में सेवन पॉइंट फाइव लिए, कंप्यूटर में आठ नंबर लिए, साइंस के पूरे दस लिए, इंग्लिश में सिक्स पॉइंट फाइव लिए थे। तो मैथ वीक होने के बाद भी नंबर वन रैंक आई है। अभी की बात करें जो कि सेकंड पोजीशन है, इनका भी मैथमेटिक्स वीक था, टू पॉइंट सेवन फाइव, इनके तीन नंबर आए थे मैथ, थ्री पॉइंट two five number आए थे मैथ में, रीजनिंग में टू पॉइंट सेवन फाइव, इनकी मैथ भी वीक, रीजनिंग भी वीक, फिर भी सेकंड नंबर पर आए। क्यों? क्योंकि जनरल अवेयरनेस स्ट्रॉन्ग थी, फोर्टी पॉइंट टू फाइव मार्क्स आए थे। आपके पेपर में भी जी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है, ठीक है। Forty point two five general awareness के आए थे, फिर इंग्लिश के पाँच आए थे, साइंस के नाइन आए थे, इन सभी सेक्शन कंप्यूटर के एट पॉइंट सेवन फाइव आए थे, तभी सेकंड पोजीशन आई। एक दो सेक्शन वीक थे, बट बाकी सेक्शन में अच्छा इंप्रूवमेंट कर रहा था। और एक और बात बताना चाहूँगा, अगर आप तैयारी भी करना चाहते हो, मुझसे पढ़ना चाहते हो, तो JKP Constable का कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जिसमें स्पेशली जनरल अवेयरनेस की बात करें, इसकी Classes जस्ट अभी स्टार्ट करेंगे। लाइव Classes होती हैं डेली बेसिस पर, और अभी दो ही लेक्चर हुए हैं, आप आराम से ज्वाइन कर सकते हो। फ्लैट डिस्काउंट भी चल रहा है, कोर्स का जो प्राइस है वो ऑलरेडी कम करा गया था, बट बच्चों की डिमांड पे एक वहाँ पे कूपन कोड जनरेट कर गया था जिसका नाम है जे के पी पी हंड्रेड। आप ये कूपन कोड यूज़ करके कोर्स को परचेज़ कर सकते हो। हालांकि ये कोर्स ये एक्सपायर होने जा रहा था, तो बच्चों की डिमांड पे फिर से और 15 स्टूडेंट के लिए कूपन कोड को एक्टिवेट कर दिया गया है। ये आज रात को ग्यारह बजे के आसपास जो है वो कूपन कोड एक्सपायर हो जाएगा, बट टोटल 15 स्टूडेंट के लिए है। तो अगर मान के चलो अगले एक दो घंटे में ही अगर पंद्रह बच्चे इस कूपन कोड को अप्लाई करके कोर्स परचेज करें तो वैसे एक्सपायर हो जाएगा। तो जल्दी कीजिए, कोर्स को ज्वाइन कीजिए अगर ज्वाइन करना चाहते हो। अब जो टॉपर जो था उसके 73.25 मार्क्स है, लेकिन देखो आपको मैंने कहा कि मैथ के दो नंबर थे, फिर भी इतने अच्छे स्कोर क्यों आए? उसका रीज़न था कि बाकी सेक्शन तो स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन क्वेश्चन पेपर में नेगेटिव मार्किंग है, तो क्वेश्चन हंड्रेड थे और अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन की बात करोगे अगर आप वहाँ पे देखोगे तो 18 क्वेश्चन वो हैं जो अटैम्प्ट ही नहीं कर रहे थे। मतलब यहाँ पे डाउट था इसका आंसर क्या है क्या है कुछ मतलब या फिर पता ही नहीं होगा, तो इनको अटैम्प्ट ही नहीं करा। अगर इनको भी अटैम्प्ट कर लिया होता और यहाँ से सात से आठ क्वेश्चन अगर गलत हो गए होते तो दो नंबर और कट गए थे। अगर दो नंबर और कट जाते तो ये रैंकिंग जो नंबर वन देखने को मिल रही है, ये रैंकिंग आपको फिफ्टीन सिक्सटीन के आसपास एटीन ट्वेंटी के आसपास रैंकिंग देखने को मिल रही होती। तो नेगेटिव मार्किंग वाले पेपर में इन बातों को भी ध्यान देना होता है। अब पूरे पेपर के एवरेज मार्क्स की बात करें, एवरेज मार्क्स तो कम देखने को मिलेंगे क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके एक एक दो दो नंबर भी बन रहे हैं। तो हम एवरेज मार्क्स को साइड पे रखते हैं, हम कट ऑफ की तरफ चलते हैं। कट ऑफ किस तरह से डिसाइड करा गया है, जैसे मान के चलो आपका पहले रिटन एग्जाम होता है, फिर आपको रनिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो एक सीट पे अगर चार बच्चों को रनिंग के लिए बुलाया जाता है, छः सात भी हो सकता है, बट मैं चार के हिसाब से लेकर चल रहा हूँ, उसके अकॉर्डिंग कट ऑफ तैयार करा है। और रीजनिंग के सेक्शन में हालांकि आपका ओवरऑल कट ऑफ वेरी कर जो है वो मायने रखता है, बट फिर भी बता दूँ रीजनिंग में पाँच से अगर आपने ऊपर स्कोर करा है तो आपका अच्छा स्कोर था। मैथमेटिक्स में टू पॉइंट सेवन के ऊपर, फाइव के ऊपर अच्छा स्कोर था, आज के हिसाब से बता रहा हूँ। जनरल अवेयरनेस में थर्टीन के आसपास स्कोर है, इससे ऊपर था तो अच्छा स्कोर था। इंग्लिश में चार से ऊपर, साइंस में इसके ऊपर, ये सब कुछ आपको देखने को मिल रहा है। बट जो मेन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो रहने वाला है general cut off, overall cut off कितना क्या हंड्रेड में से। आज के पेपर में आप कितने स्कोर आपके होंगे तो आप मानोगे अपने आप को कि मैं पास हूँ। तो अगर आपके हंड्रेड में से, हालांकि स्क्रीनशॉट ये आधा आया है, कुछ नंबर यहाँ पे कट गए, अगर अगर आपके thirty seven point two five या इससे ऊपर मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं तो इसका मतलब आप जो है वो JKP में सेलेक्ट हो चुके हो आज के एग्ज़ाम के हिसाब से। बाकी देखिए अभी पेपर की कोई डेट नहीं है, अभी नोटिफिकेशन सिर्फ इतना है कि प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। इस टाइम पर भी बच्चों का कट ऑफ थर्टी सेवन थर्टी eight के आसपास जा रहा है, तो Competition का लेवल आप समझ सकते हो किस तरह का रहने वाला है। और आपका स्कोर क्या है वो आपको पता होगा, अपने पेपर अटेम्प्ट करके देखा होगा। तो इम्प्रूवमेंट कीजिए, अगर इम्प्रूवमेंट नहीं थी अच्छे से तैयारी करना स्टार्ट करो। एक से डेढ़ महीने के बाद एक और इसी तरह का फुल लेंथ फ्री टेस्ट आएगा, उसमें आपकी इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। एक से डेढ़ महीने का टाइम है, अच्छे से तैयारी कर लो। जब next mock test full length आएगा जम्मू कश्मीर लेवल का रहने वाला है, उसमें आपकी रैंकिंग में चेंज ज़रूर आना चाहिए। ये मेहनत आपको करनी है। तो बाकी अगर आप यूट्यूब से पढ़ना चाहते हो, मेरे चैनल में प्लेलिस्ट है, वहाँ से भी पढ़ सकते हो, डिफेंस एंड एसएससी एग्जाम से भी पढ़ सकते हो। अगर एप्लीकेशन से पढ़ना है तो आज ही जाके ज्वाइन कीजिए, प्राइस कम है, उस पर ऑलरेडी डिस्काउंट भी चल रहा है, तो जितना बेनिफिट हो सकता है बेनिफिट उठा लो, कोर्स को ज्वाइन कर लो। तो वीडियो को करेंगे एंड। थैंक यू, जय हिंद।